इस वीडियो इस नोट स्पोंसर्ड दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको एंजलबन डीमैट अकाउंट का टीपिन जनरेट करके और टीपिन चेंज करके दिखाने वाला हूं अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और सेर जुरूर करें तो चलिए सुरू करते हैं टीपिन का यूज स्टॉक मार्किट में किया जाता है इसका फुल फॉर्म होता है ट्रांजेक्शन परसनल आइडिन्टिफिकेशन नमबर और इसका इस्तेमाल कस्टुमर ऑथन्टिसिटी वेरिफिकेशन के लिए किया जाता है टीपिन को CDSL ने बनाया है और यही इसे मैनेज भी करता है CDSL का फुल फॉर्म होता है Central Depository Services Limited टीपिन छे अंको का एक यूनिक नमबर होता है जिसे आप कभी भी चेंज या रिसेट कर सकते हैं जब आप किसी भी company के stock को buy करते हो और उसे samday sell कर देते हो तो आपको टीपिन की जरूरत नहीं पड़ती है लेकिन अगर आप stock को hold कर लेते हो तो अगले दिन से वो stock portfolio में सो होने लगता है इसके बाद जब भी आप उस stock को sell करोगे तो आपसे टीपिन एंटर करने के लिए ब जाने के बाद email id और message के दुआरा आपका टीपिन भेज दिया जाता है अगर किसी भी कारण से आपको टीपिन नहीं मिला है तो आप इसे खुद से भी generate कर सकते हैं तो चलिए अब टीपिन generate करना सीख लेते हैं टीपिन generate करने के लिए आपको दो चीज़े चाहिए होंगी पैन नमबर और boid यानि की DMAT account नमबर जो की 16 digit का होता है यहां मैं आपको Angel1 DMAT account का टीपिन generate करके दिखा रहा हूं आप ये काम computer और mobile दोनों पर कर सकते हैं तो चलिए पहले मैं आपको बता देता हूं Angel1 app में आपको boid कहां पर मिलेगी जब आप Angel1 app को open करोगे तो आपको इ उपर क्लिक कर सकते हैं या फिर यहां आपका नाम और client id दी है इसके उपर क्लिक करेंगे इसके बाद आपकी profile open हो जाएगी यहां पर आपको DMAT account details का option दिखाई देगा इसके उपर क्लिक करेंगे इसके बाद आपकी DMAT account details हो जाएगी यहां पर आपको आपकी boid मिल जाएगी आप यहां किलिक करके इसे copy कर सकते हैं या किसी diary में not कर सकते हैं इसके बाद आपको कोई एक browser open कर लेना है जैसे कि मैंने Google Chrome browser को open किया है और इसमें type करेंगे cdsl india.com और enter करेंगे तो आपके सामने cdsl का ये page open हो जाएगा आप page को थोड़ा सा scroll करोगे तो यहां पर आपको कुछ option दिखाई देंगे आप इस arrow पर click करोगे तो आपके सामने अगला option आ जाएगा एक बार और click करोगे तो यहां edis option आ जाएगा इसके उपर click करेंगे इसके बाद अगला page open हो जाएगा page को scroll down करके नीचे आएगे तो यहां पर आपको दो option मिलेंगे generate t-pin और change t-pin सबसे पहले मैं आपको t-pin generate करके दिखा रहा हूँ click here to generate t-pin for edis transaction इसके उपर click करेंगे इसके बाद एक new page open हो जाएगा page को scroll down करके नीचे आएगे इसमें angel1 की 16 अंको की view id एंटर करेंगे जो की हमने note करके रखी थी इसमें pen number एंटर करेंगे और यहां जो capture code दिया है इसे इसमें एंटर करेंगे अगर आपको capture code समझ नहीं आ रहा है तो आप यहां click करके capture code change कर सकते हैं capture code डालने के बाद next कर देंगे इसके बाद आपके registered mobile number और email id पर एक OTP code send हो जाएगा जो की 15 minute तक valid रहेगा अगर आप 15 minute में OTP code use नहीं करोगे तो इसके बाद आपको new OTP के लिए request करनी होगी और यदि किसी काराण से OTP code नहीं आता है तो नीचे यहां get fresh OTP का button दिया है आप इस पर click करके फिर से OTP मंगा सकते हैं और आपकी email id और mobile पर भेज दिया गया है ये देखिए mobile पर tip in आ गया है इसे आप note करके रख सकते हैं आप जब भी holding stock को sell करोगे तो इसी tip in को enter करके sell order को verify करना होगा और email id पर भी tip in आ गया है चलिए अब मैं आपको tip in चेंज करके दिखा देता हूँ वापस से cdsl web page पर आ जाएंगे और यहाँ जो दूसरा option दिया है click here to change tip in for edis transaction इसके उपर क्लिक करेंगे page को scroll करके नीचे आएंगे इसमें bio id एंटर करेंगे इसमें pen number एंटर करेंगे और ये capture code इसमें डाल कर next करेंगे इसके बाद आपके mobile number और email id पर कोई भी tip in set कर सकते हैं confirm करने के लिए इसमें फिर से tip in enter करेंगे और submit कर देंगे इसके बाद आपका tip in change हो जाएगा जैसे कि आप देख सकते हैं tip in updated successfully mobile पर message भी आ गया है cdsl tip in changed successfully दोस्तों अब आप tip in generate करना सीख चुके हैं लाश्ट में मैं आपको एक disclaimer देना चाहता हूँ कि इसमें मेरी कोई भी personal financial advice नहीं है इस वीडियो में मैंने आपको किसी भी तरह के mutual fund या stock को buy करने या sell करने की सला नहीं दी है मैंने cable उधारन की तोर पर आपको समझाया है अगर आपको share market में किसी भी तरह का profit या loss होता है इसकी हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी कोई भी investment या trading करने से पहले अपने financial advisor से सला जूर ले इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो like करिए, share करिए और अभी तक हमारी चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजिए और साथ में bell icon पर जरूर किलिक करिएगा जिससे कि आपको हमारी आने वाली हर एक new video की notification सबसे पहले मिल सके Thanks for watching this video